गुड इवनिंग स्टूडेंट्स बेटा ओपन योर मैथ्स बुक आज हम आपकी मैथ्स की बुक फिल करेंगे। सभी बच्चों ने ओपन कर ली बेटा? अब चलो पेज नंबर आपका पेज नंबर नाइन आपको अपनी मैथ्स बुक का पेज नंबर नाइन ओपन करना है। Open page number nine in your maths book देखो बेटा क्वेश्चन पढ़िए क्या लिखा है। Comparison of big and small आपको कंपैरिजन करना है big B I G big and small S M A double L small आपको बिग और स्मॉल का कंपैरिजन करना है। बिग मतलब बड़ा और स्मॉल मतलब छोटा। सभी बच्चों को समझ में आ गया बेटा? अब आप सभी बच्चे देखिए, यहाँ पे आपको दो पिक्चर्स से समझाया गया है। हॉर्स क्या है? बिग है और पपी। डॉग के बच्चे को पपी बोलते हैं ना? तो ये पपी है तो पपी स्मॉल है। तो देखो हॉर्स के आगे बिग लिखा हुआ है यहाँ पे और पपी के आगे स्मॉल। तो ये क्या है? ये बड़ा है और ये छोटा है। तो ये बिग, ये स्मॉल। सभी बच्चों को समझ में आ गया? नाउ अब एक्सरसाइज की तरफ़ आइए। टू डू देखो लिखा हुआ है। Tick the big object and cross the smallest object. आपको टिक करना है बिग ऑब्जेक्ट पे और क्रॉस करना है आपको। ये क्रॉस दिख रहा है आपको। आपको ऐसे क्रॉस करना है स्मॉल स्मॉल ऑब्जेक्ट क्या? छोटी वस्तुओं पे। तो चलो, ये आपको दो शिप्स दिख रही हैं। ये जहाज़ है दोनों, लेकिन एक बड़ा है। लेकिन बेटा देखिए, एक बड़ा जहाज़ है और एक छोटा है। आप सभी को पिक्चर में दिख रहा है, एक जहाज़ जो है वो बड़ा है और एक जहाज़ जो है वो छोटा है। तो ये क्या है? बिग। और ये क्या है? स्मॉल। बिग मतलब बड़ा, स्मॉल मतलब छोटा। तो ये बिग है तो आपको इसमें किसका निशान लगाना है? टिक का। किसका निशान लगाएँगे आप सभी बच्चे बेटा? टिक का। सभी बच्चों को समझ में आ गया। और क्रॉस, क्रॉस का निशान स्मॉल ऑब्जेक्ट में, तो ये क्या है? छोटा है। तो हमने इसमें इसलिए क्रॉस का निशान लगाया। Now turn your page, page number ten पे आइए आप सभी बच्चे। पेज नंबर टेन पे ओपन कीजिए। देखो इसमें आपको डेफिने बताया गया है बिग, बिगर और बिगेस्ट, तीन फॉर्म में बताई है बिग की। बिग बड़ा, उससे बड़े को बिगर कहेंगे और सबसे बड़े को हम क्या कहते हैं? बिगेस्ट। ऐसे ही आपको स्मॉल की बताइए, स्मॉल, स्मॉलर, स्मॉलेस्ट, छोटा, उससे छोटा और सबसे छोटा। सभी को समझ में आ गया बेटा? तो क्या फॉर्म है? Big, bigger, biggest, small, smaller, smallest. Now question देखिए, Tick the correct picture for the given word. आपको टिक करना है करेक्ट पिक्चर पे जो आपको गिवन दिए हैं वर्ड। सबको समझ में आ गया? पहला क्या है, लिखो, पढ़ो, स्पेलिंग पढ़ो, B I double G E S T, biggest. Biggest क्या होता है? सबसे बड़ा। मैंने बताया था ना यहाँ पे बिगेस्ट मतलब सबसे बड़ा। तो जो बिगेस्ट है इन तीनों में सबसे बड़ा है, उसमें आपको क्या करना है? टिक करना है। तो ये बड़ा है, ये बड़ा है, ये बड़ा है, कौन सी पिक्चर बड़ी है? बस बड़ी है। तो आप इसमें यहाँ पे क्या कर दोगे? टिक कर दोगे, ठीक है। आपको यहाँ पे क्रॉस करने के लिए नहीं बोला तो आप क्रॉस नहीं करोगे। नेक्स्ट देखिए, स्मॉलेस्ट, स्पेलिंग पढ़ो, S M A double L E S T, smallest. Smallest क्या होता है बेटा? स्मॉलेस्ट मतलब सबसे छोटा। तो इन तीन पिक्चरों में आपको सबसे छोटा कौन दिख रहा है? वाटरमेलन, पियर या स्ट्रॉबेरी। तो सबसे छोटी क्या है बेटा? स्ट्रॉबेरी। तो आप स्ट्रॉबेरी में टिक कर दोगे। नेक्स्ट पिक्चर पढ़िए, S M A double L E R, smaller. Smaller मतलब छोटा, स्मॉल से छोटा होता है स्मॉलर। सबको समझ में आ गया? तो स्मॉलर मतलब छोटा, तो स्मॉलर कौन सा है इसमें? दिस पिक्चर इज स्मॉलर, तो आप स्मॉलर में टिक कर दोगे। आप सभी बच्चों को समझ में आ गया बेटा? बिगेस्ट मतलब बड़ा, स्मॉलेस्ट से छोटा और फिर स्मॉलर उससे छोटा। सभी बच्चों को समझ में आ गया? आप सभी बच्चों को फॉर्म्स पढ़ी बिग की, big, biggest, big, big, bigger, biggest, small, smaller, smallest. सभी बच्चों को अपनी बुक का आज पेज नंबर, मैथ्स बुक का पेज नंबर नाइन और पेज नंबर टेन फिल करना है। सभी बच्चों को समझ में आ गया? आप सभी बच्चों को पेज नंबर नाइन और पेज नंबर टेन बेटा फिल करना है, ठीक है। और सभी नेक्स्ट डे अपनी नोटबुक और बुक चेक करवाएंगे। Okay student, that's all for today.